हेलो फ्रेंट्स तो हम आज की वीडियो में चैप्टर वन कवर करेंगे दे पोट्रेट अफ लेडी विच रिटन बाई कुष्वंत सिंग और ये क्लास इल्वेंत का चैप्टर है चैप्टर फर्स्ट होन बिल बुक का तो मैं आपको इस वीडियो में इस चैप्टर की डिटे समझना चाहते हैं तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक कम्प्लीट देखना ओके तो पहले देख लेते हैं चैप्टर का सेंट्रल आइडिया क्या है ये कहना क्या चाहते है ये चैप्टर तो यह जो चैप्टर है इसमें हमें पता लगेगा क्या स्पेशल बॉ किसे सालो साल डेवलब हुआ और किसी किसे वह चेंज होता गया समय के साथ जैसलिज़ जो दाधि पूरी होती गई और उनका ग्रेंड सब्सक्राइब बड़ा उनका गई होता गया है आए बिफल देखने को मिलेगा कि वह सुलिट्यूंड और साइल वो फिल हो गया था ग्रे कि हमें God की company में रहना चाहिए और हमें ये spiritual works ने एंगेज रहना चाहिए और पक्षियों को feed करना चाहिए कि अब हम देखते हैं appearance of grandmother grandmother कैसे दिखते थी कुश्वन सिंह की तो उन्होंने हमें बताया he recalls his grandmother as a very old lady with a wrinkled face उन्होंने बताया की जो उनकी छैंड मा थी वो बहुती बूडी थी, वो रों कन्तों वाला थी और जो उनके लूथ रूज़ रे कस पस ही अधूह थी में। जो उनकी जो ग्रैंड मदर थी वो कभी यंग एंड प्रिटी भी थी क्योंकि फ्रम हिस चाल्ड हुड क्या देखा कुष्ण सिंग ने कि पिछले 20 सालों से ग्रैंड मदर वैसी की वैसी है उनका वैसे रिंकल वाला फेस है और वो बहुती छोटी सी है थोड़ी सी मोटी सी है और थोड़ी जुक के चलती है तो उनके लिए यह मानम मुश्किल था कि हाँ वो भई यंग एंड प्रिटी तो वो कभी नहीं थी ठीक है और ऑथर रिमेंबर करते है क्या हर होबलिंग अराउंड दे हाउस इन स्पोटलेस वाइथ क्लोच अब होबलिंग क्या होता है यानि लड़ खडा के चलना जैसे इस इंसान बुड़ा होता जाते है तो देखा हुगा आपने भी आपने आसपडोस में कि जो बुड़ इंसान हो अपनी कमर पे हाथ रखके चलते है अपना बैलेंस बनाते हुए तो उन्होंने भी बताया कि जो उनकी दादी थी वो ऐसे लड़ काउंट करती रहती थी ठीक है और उनके लिपस थे वो हमेशा साइलेंट प्रेयर में चलते रहते थे उन्होंने कुशून सिंग ने यह भी बताया कि जो उनकी ग्रेंड मदद थी वो प्रेटी नहीं थी ट्रेडिशनल सेंस में बट हर सेरेनिटी मेंड हर ब्यूटिफल सेर बहुती शांत सी थी तो वह अपने अपने बहुती बीउटिफल चीज थी ग्रेंड माके अंदर उसके बाद कुशून सिंग ने बताया अपीरेंस उनके ग्रेंड फादर कैसे दिखते थे तो उसमें उनके कहा कि ग्रेंड फादर पॉत रेग वोट वट वोज हैंग अबव और वो क्या था, उन्होंने उस फोटो में एक बिग टरबन और लूज फिटिंग क्लोज पहने थे, ऐसे ही कि एक बड़ी सी पगड़ी पहने थी, और डीले डाले कपड़े पहने थे, और बताया है कि जो उनकी जो वाइट बीर्ड थी, जो उनकी सफेद दाड़ी थी, उन्ह इंसान है जिनकी कोई, मतलब जिसनकी कोई बीवी या बच्चे नहीं है, पर उनको ऐसे जरूर लगता था देखे कि हाँ इनके तो बहुत सारे ग्रांड चिल्डरन होंगे, ठीक है, तो मतलब देखा आपने किसे जो कुश्वन सिंग है, वो अपनी ग्रेंड मा को प्रिटी को, बट रट वस नौँ देखे कि कि आपने की कुश्वन्थ सिंग की और उनकी दादी की लाइफ विलेज में, और कैसे कैसे वो बहुत सारे सवरेल चिंजेज में गई, तो उन्होंगे बताया कि जो कुश्वन्थ सिंग है, वो उनकी इस दादी के साथ गाव में रहते थे क्योंकि उनके जो पेरेंट्स थे वो शहर में चले गए थे सेटल होने की अपोर्चिनिटीज ढूनने के लिए यह होता था ना कि हाँ आप यहां रहे हम आप जाके पहले कुछ अच्छा सा कुछ अरेंजमेंट करते हैं फिर हम आपको भी बुला लेंगे इसलिए उनके पेरे अरेंट को यह चाहिए वह चाहिए यह सारी चीजों से उसे प्रोइड करना भी तो वह क्या था उन्हों जो ग्रैंडमा थी वह उन्हें सुबह सुबह मौनिंग में उटा आती थी उनको स्कूल के लिए रडी करती थी उनकी जो प्लास्टर करती थी मतलब पहले कॉपीज न बनाती थी और उन्हें स्कूल में जाते हुए कंपनी देती थी कि चलो स्कूल चलते हैं और उस वक्त जो ग्रैंडमदर थी वह टेंपल में बैट जाती थी क्यों क्योंकि जो स्कूल और जो टेंपल वह आपस में कनेक्टेड थे ठीक है और उस वक्त जो ग्रैंडमदर थी वहां पे मतलब हॉली बुक्स पढ़ती थी ठीक है और नारेटर उस वक्त स्कूल में एल्फाबेट्स और प्रेयर्स लंग करते थे और उन्होंने बताया कि मतलब जैसे जैसे ऑथर की छुटी हो जाते थी स्कूल से तब वो आते हुए गली के मतलब ये स्ट्रीट डॉक्स होते ना उन्हें स्ट्रेल चपाथी देते थे घर तक आते हुए और ये उनके लिए बहुत ही एक फन लविंग मॉमेंट होता था और बहुत नज्योए करते थे एक ग्राड मुढ ये उनकी एक बहुत अचे गारियन है, मेंटर है, और क्रियेटर है जो हुए उनको भुप खयाल करती है, उनको लेकर आती है, लेकर जाती है अब यह तक तो हमने देखा कि कैसे विलेज में बहुत ही इंजोई करते थे ग्रैंड मा और ग्रैंड सेना एक दूसरे के कंपनी को और कैसे ग्रैंड मा उनकी नीच को फुल्फिल करती थी है ना अब क्या है कि अब हम देखेंगे कि जोनकी लाइफ है सिटी में वह कैसे एक ट लां यह तो इस फ्रीट आरह से नना मिकली स्हाइवा we right at ऐट ऋ के स्कूल जाते हैं ग्रैंड मसफिल का से उनके साथ नहीं जा पाती थे क्योंकि जो एंच मार्ण में तर वह कुटे कुल में एक दूसरी को कम ही देख पाते से और अब कि में ंसन पोग सभी सोगिते है और अब जैसे देखा जाए विलेज स्कूल में उस टैम पे क्या था मतलब टीचर्स पढ़ाते थे गोड के बारे में स्कृप्चर्स के बारे में बहुत ज़ादे रिलीजिस चीजों के बारे में पढ़ाते थे और अब यह जो न्यू स्कूल है उसमें वह उन्हें पढ़ा उनके लिए मानना ऐसा था और वह ना खुश इसली भी थी थोड़ा क्योंकि वह उनको हेल्प नहीं कर पाती थी उनके लेसंस करवाने में उस स्कूल में क्या था वह रिलीजिस चीज पढ़ाते थे तो दादी को पता होता था तो वह पढ़ा देती थी पर अब म्यूजिक लेसंस है उनको म्यूजिक लेसंस दिये जाएंगे स्कूल में और उनके लिए तो बहुत बड़ी ऐसे अंदर से टेंशन का माउल हो गया कि यह क्या पढ़ा रहा है जेंटल फॉल्क्स के लिए यह चीज नहीं बनी जो म्यूजिक है यह तो बैगर्स और लो स्ट तो यह था टर्निंग पॉइंट जब वो स्कूल में जाते थे उसके बाद जो टर्निंग पॉइंट आया जब वो यूनिवर्सिटी में जाने लगे तो उसमें क्या था कि जब उनका स्कूल फिनिश हो गया तो कुश्वन सिंग यूनिवर्सिटी में जाने लगे उसके गलत कमरे में रहते थे तो इनके लिए ये फ्रेंडशिप भी थोड़ा सा गाप आगया कि अपना सेलफ इंपोस सेक्लिजन और उन्होंने अपना जाधा से जाधा टाइम ये प्रेयर रेसाइट करने में लगा दिया वह भक्ति-शाकर में बहुत ज़द अभीजी होने लग गई और वह अपने स्पिनिंग वील के साथ टाइम स्पेंट करती थी तो स्पिनिंग वील के स्पिनिग समयार पिसार आपक करती थी यह अपने छर्के पर ही लगी सिर्फ में पिस्यों लगाता की इंव स्पिनिये ओफिस्ष्चर्ण में करें वह रिलैक्स करती थी सिर्फ सिर्भार्व को फेड करते हो रưỡर ब्रिमक्रें। पुक्रम्स के नहीं के लिए बहुत था Felette कुछ रहने तो I uh fou आप ज्याद खाव पयाका संव लोग जाद जा उनके लिए यह बहुत ज़्यादा हैं था Javek Ad सब्सक्रेजादानाई था कि पैर उनके पैर पेप बैठ जाती तो और वो उन्हें ऐसे हटाती नहीं थी जो कि दिखाते है कि वह एक बहुत ही काइंड लेडी थी है ना देखो जैसे इस फोटो में भी ग्रैंडमा के सिर्पे बैटी हुई है तो यह कुछ नहीं कर रही है अभी भी डाल रही है और बर्ट से इंजोई कर रहे है अपने मझे से ह तो अब इसमें क्या था कि this was the face when she found herself totally isolated and aloof but she was braved and she enjoys her time in being busy in the religious things and feeding the buds right और उससे भी जादा turning point को वाया जब जो author थे उन्होंने decide कि भाई अब तो मुझे abroad जाना है पढ़ने है ना कुछवन सिंह ने decide कि अब हम हुए परदेश ही हम चले abroad तो इसमें क्या था कि grand mother पर अपसेट तो थी भाई कोई भी होगा कि हाँ भाई अब मेरा पोता मुझे छोड़के दूसरे देश जा रहा है पर वह यह था कि वह बहुत ही एक strong और एक bold woman थी उन्होंने अपने emotions को शोनी किया और वह उन्हें टाटा बाई-बाई करने railway station पे भी आई पर वह उस वक्त भी प्रेयर्स में इतनी बिजी थी कि वह अपनी जो उनकी रोजरी थी वह होती है ना वह माला अजबते रहते हैं इंसान कि आम नमस्षिवा ऐसे ऐसे करके तो वह उन्हें चीज में बहुत जादे बिजी थी उस वक्त भी तो उस वक्त टाटा बाई-बाई करते वह फिजिकल कॉंटेक्ट का क्योंकि ग्रेंड मा तो बहुत बुड़ी हो चुकी थी उन्हें लगा कि अब जब तक तो मांगा जब तक तो ग्रेंड मा जा चुकी होंगी है ना पर अजनी था ओतर आगे वापिस का अपने घर पे तो इसमें क्या था वेन ही कम बैक अप्ट अब जादा रिलीजिस हो चुकी है और जादा सेल्फ कंटेंड हो चुकी है और वह अपना और भी जादा टाइम आशे यह प्रेयोर्स में बीजी करती है और उनके लिए अभी भी हैपिएस्ट मॉमेंट वह यह दिन का क्या फीडिंग दब स्पैरोज तो अभी भी वह उनक कुछ बिन लेकिन कुछ अलग वह वह क्या हुआ चलो देखते हैं तो क्या था डाट इवनिंग डाट वुस्ट टाइम एवर शी डिड़ नोट प्रेय अभी तक तो हमने देखा कि भाई हाँ वह कितनी ज़्यादा भक्ती करती हैं और अब वह उस इवनिंग प्रेय नहीं कर तो देखाओगा ना जैसे कोई इवन्ट होता है तो बहुत सारे अरते आ जाती है वह घर प्या के गीत वगेरा गाती है और इंजोई करते मुम्मेंट को तो जो ग्रैंडमधर थी वह उनके ग्रैंडशन के आने पर बहुत खुश्ती कि हां भई मेरा मेरा ग्रैंडशन आया इतना बीजी चीज चीज में वह ड्रम को पीटे जारी थी पीटे जारी थी कि आ गया आ गया है ना तो जो उनकी परिवार वाले उन्हें उसे रोकना पड़ा क्यों कहीं उन्हें ओवर्स्रेइनिंग नहीं थका बटना हो जाए जाए जादा और वह अगले दिन बिमार नही हो पर कल यह हुआ है अब इतनी ज्यादा एकëसांटमेंट में इतना जादा लिए कि वह अगले दिन बिमार हो ह गई अब अब हम देखेंगे कि जो ग्राइंड मदर है हमें यह तो पता लग गया कि हाँ भाई वो बिमार हो गई है क्यों बिमार हो ही है बहुत्ज़ दॉल वजाने के वज़े से बहुत जादा भक्तिमे वीजे फुटमे नहीं है तो जो डॉक्टर था वो भी देखो कैसा था उसने कह दिया कि ये तो mild fever है और ये mild fever चला जाएगा पर आपने देखा होगा कि जैसे इंसान बुड़ा होते जाते तो उसे थोड़ा सा अंदर से पता लगने लग जाते कि अब next क्या होने वाल है है ना तो क्या था कि जैसे end आ गया था उनकी life का तो उन्हें पता था she can foresee that her end was near है ना तो वो भाई उस वक्त उन्होंने में का भाई अब मेरा तुम वक्त जाया ना करो मुझे तो बस अब pray करने दो और वो अपने इतनी जदो omitted होगी pray में वो करती रही कि नहीं किसी से बात करना न अपनी रोजरी की बीट्स को काउंट करती रही की है ना और फिर क्या था उससे पहले उनके घर के suspect करें उनकी lifeless fingers से वो रोजरी गिर चुकी थी और ग्रेंदमा की सासे थम चुकी थी यहां पे ग्रेंड मदर का end हो क्या अब हम देखते हैं a silent tribute by the sparrows तो क्या था तो जो ग्रेंड मदर है वो उनका तो एक बहुत यूनीक बोंड था sparrows के साथ है ना वो रोज उनका आफटनून में bread खिलाती थी है ना और उनके लिए बहुत सबसे ज़्यादे happiest moment होता था तो उस दिन भी क्या हुआ अज उस दि उनकी डेथ हुई उसन थाउजंड सो स्पैरोज दे सेट अराउंड देड बोड़ी ऑफ ग्रेंड मदर को आई और ग्रेंड मदर की बोड़ी के साइड में शांती से बैट गी दे तूम silence से और इस चीज़ को देखके मतलब कुष्टुवट सिंग्की मदर ने देखा कि भई बाट सारकी है काचान करती उन्हें bread डाल देती हु तो उन्होंने bread डाल दी बत टुक no notice उन्होंने तो ध्यान दीए किया क्या जैंब ये bread में bread तो चीए नहीं और वो अपने दादी के बास से बैट गई बट साही अराम से बिलकुल शामती से और और जब ग्रैंड मदर को फाइनल राइट्स के लिए केरी किया गया उनके फ्यूनरिल के लिए तो वो सारी चिडिया एकदम साइलेंटली उड़ गई बिना कोई शोर से राबा जो रोजा के ऐसे एकदम हड़कम जाते इसे चीचू चाचू एसे करती रहती थी वो बिलकुल भी उस दिन उन्होंने कोई शोर नहीं किया और उन्हें भी इस चीज का बहुत दुख था कि हमारी दादी गई है ना तो क्या था ब्रेड तो किसी चिडिया ने खाया ने तो नेक्स्ट दिन स्वीपर आया और वे सार मैं मैं प सकत करता है और भी ह Gemeशें मिए खाया ने जचे ठाया ने जिसमनी हुर्ट चूप जज़ कर वाचिए खाया तो कर वाहरीED नहीं में मझावा नहीं अन्हीं अच्छिट टौne दू आर हो चाबना से बächstू जूरू ठपह सब्सक्या मcenteredर उन्ट कर ब्सक्ता ए्ड़ कर झाल झाल